गुड मॉनिंग एक बार फिर स्वागत है आपका इंस्टेशनल गुरुजी यूट्यूब चैनल पर दोस्तो आज हम एनलेसिस करेंगे के विएस टीजीटी की कटोफ के बारे में जी हां क्योंकि काफी स्टुडेंट्स के मैसेज आए है कि की विएस टीजीटी की कटोफ क्या रह सकती है उसका इनलेसिस भी आप करें तो डेफिनिटली हम वो आज करने जा रहे हैं इससे पहले हमने के विएस पी आटी का कटोफ का इनलेसिस की वीडियो अपलोड कर दी है तो आप एक बार उसको भी देख लेगर आपने पी आटी का एक्जाम दिया है तो कुछ डाट भी काफी स्कूरिंग आपका क्राइडेरिया रहता है और आपकी अच्छी तैयारी वहाँ पर जरूर होनी चाहिए तो केटेगरी वाइस हम एनलेसिस करेंगे साथ में पिछले साल की कटोफ भी डिसकस करेंगे क्या रही है तो जब शुरू करें उससे पहले ही मैं पिछले स आपको जरूर काम आएंगे फिर मैत की हाइस्ट रही थी 106 और टीज़ी टी में संस्क्रीट की 97 लोएस्ट रही थी तो यह एक हमारे पास आंकडा है यानि जनरल में तो यह लोएस्ट और हाइस्ट है और SC में आपकी लोएस्ट और हाइस्ट की क्राइटेरिया यहां पर है तो यह चीजें आपको ध्यान में रखनी है लेकिन यहां पर दोस्तो एक बात याद रखें, अगर आपने भी पिछली बार एक्जाम दिया था तो आपको मालूम होगा पिछली बार का एक्जाम का लेवल क्या था, साथ में एक और बात था, पहली बार इंट्रोड्यूस कि अगर किसी वे हमारे दोस्त के पिछली बार के कट ओफ अगर वो स्कोर लेके आता है तो उनको मैं डेफिनिली कह दूँ कि आफ सेफ हैं और अपनी तैयारी इंटर्व्यू की स्टार्ट कर दें यह कट ओफ अगर किसी की आप भी रही है इसी ने कंपेर किया होगा पिछली बा तो मैं आप उनको अपनी तरफ से थम्स अप कर देता हूँ उनको तैयारी शुरू कर देनी चाहिए आपका इंटर्व्यू में डेफिनिली कॉल आने वाला है इसके बाद कुछ क्राइटेरिया और हैं जो डिफाइनिंग रहेंगे हमारी कट ओफ में तो चलिए उनको देख जाते हैं और डेफिनेटली एक अच्छे खासी विकंसी आपके लिए तयार हो जाती है क्योंकि कट ओफ डिसाइड होगी फाइफ हंडर्स फाइफ सेवन पर लेकिन यहां पर थोड़ा सा मसला यह खड़ा हो जाता है कि अलग-अलग सब्जेक्ट वाइस विकंसी आ हैं और केंड़ेट बलाएंगे तो वहां थोड़ा सा आपका वैरी करेगा क्योंकि जब कोमन रिटन एकजाम एक जैसा है तो फिर मैथ साइंस इसमें कैसे डिफरेंशियेट होगा वो इस बेस पर होगा कि टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंस कितने साइंस मैथ के अलग-अलग सब्ज लिस्ट थसमाक्स की अगर आप मुझसे रिलेट करते हैं बात से तो आप कहेंगे कि जी इजी लेवल था कुछ-कुछ मोडरेट की तरफ जानने की कोशिश होई थी लेकिन जा नहीं पाया और अगर हमारे अटेम्ट एफ एर अटेम्ट के बारे में बात करें तो हम वहां से पंदरा नंबर लेके आ सकते हैं डेफिनिटली पंदरा नंबर आपको वहां से मिल रहे हैं और ये आपके लिए एक अच्छा स्कोरिंग बैटरन रहा कुछ एक्सेप्शन केस में किसी ने सतरह ठारा भी किये होंगे वह अलग बात है लेकिन के वीज के स्टूडेंट्स जो मैक्सिमम एवरेज जिनोंने तैयारी की पंदरा नंबर उनके बिलकुल आ रहे हैं और पंदरा नंबर यहां से आप आगे लेके जाएंगे फिर जो सेकिंड पार्ट है वहां पर जो हुआ है कांट चांट जो आपकी मतलब जबर्दस तरीके से प्रिक्शा ली गई है के वी रिजनिंग आपकी मोडरेट थी कोशिश की गई तफ की तरफ जाने की और 40 मार्क्स था मैं आपको यहां पर जो एनेलिसिस हमारा कहता है कि 25 मार्क्स आप मैक्सिमम स्कोर कर सकते हैं या फिर ये तो आपको स्कोर रिजनिंग से आ सकता है हर एवरेज टूडेंट्स का तो ड 25 नंबर आपने उसमें स्कोरिंग राइटेरिया में लेने पड़ेंगे आपको अगर आ रहे हैं तो बहुत बढ़िया कंप्यूटर भाई साब बहुत हार्ड था हार्ड था लेंग्विज इतनी जवर्दस दी हुई थी कंफ्यूज हो रहे थे हर एक पॉइंट पर अलग अ होगा कि बहुत बड़ी एक्विशन पूछे गए हैं और लेवल मोडरेट था टफ पर जाने की कोशिश की गई थी पहुंचने में थोड़ा नागामियाब रहा लेकिन 25 का स्कोर तो आप वहां से कर पाए होंगे कोई सूपर इंटेलिजेंट कुछ रहा होगा तो साए 30 तक करने की वो 20-22 में ही सिमट कर रह गए हैं तो यहां 22 भी हो सकता है थोड़ा उपर चला गया तो वरना 20 फैर इनफ रहेगा कहना और यह गर टोटल मिला लें दोस्तों तो 76-75 ही बन रहा है इस सेक्शन से तो 75-76 मार्क्स सेकिन पार्ट से आप ले जाते हैं और 15 मार्क्स आप पिछले पार्ट से ले के आते हैं तो यह 91-92 के आसपास बैठता है आपका स्कोर और हमारा जो कट ओफ एनलिसिस कहता है क्योंकि एक अदा उपर नीचे स्कोर हो सकता है मैं हिंदी इंग्लिस में वहाँ आपको एक नमबर एक्ष्ट्रा दे सकता हूँ यहां CSGA में एक नमब पर आपको फिर मैं थोड़ा सा मार्जिन देता हूँ तो दोस्तो हमारी कट ओफ जो उस बैरियर पर आके रुकती है मैं आपको सेफ स्कोर बताने जा रहा हूँ जो सेफ है बिलकुल तो जनरल के कोई स्टूडेंट्स है और 92 के मार्क्स है तो बिलकुल सेफ है आपको तैया कर देनी चाहिए चांस में यहाँ पर 90 अगर किसी के है ओबी सी में तो जनरल में तो डेफिनिटली दे रहा हूँ यानि 90 प्लस से उपर वाले स्टूडेंट अपनी इंटर्विव की तैयारी शूरू कर दें फिर ओबी सी के जो स्टूडेंट है 91 92 यानि बनिस्पत जनरल औ ओबी सी में आपको डिफरेंशियर नहीं करना डेफिनिटली यही कट ओफ आपकी दोनों की बराबर रहने वाली है 92 92 तो अगर किसी के स्टूड 90 प्लस हैं तो वो अपनी तैयारी शूरू कर दें दोनों स्ट्रीम्स में सी का कोई केंडिट सुन रहा है तो 89 के आसपा स्कोर में उनके इंटर्यू में जाने की उमीद है स्टी के स्टूड की 85 में और फिजिकल हैंडिकप को 77 या 80 का ये मारजिन रख रहे हैं 77 तो 80 अगर ये स्कोर बन रहा है तो माई दियर फ्रेंड्स आपको इंटर्यू की तैयारी अभी शूरू कर देनी चाहिए उसके पीछे का रीजन ये है क्योंकि सब्जेक्टिव कोई भी पॉर्शन आप से अभी नहीं पुछा गया है तो इंटर्यू में एक अच्छा आपका सब्जेक्ट आए इंतिहान रहने वाला है बाकी परस्नेलिटी चेक वगएर तो जो होंगे वो होंगे ही तो सब्जेक्टिव आप उन्हें अच्छे से तैयारी करनी है तो अभी से वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेर कर दें लाइक कर दें और इंस्प्रेशनल गुरू जी यूटीब चैनल को सब्सक्राइब कर लें इतनी कामनों के साथ एक बार फिर आप से अलविदा लेते हैं हम फिर किसी मोड़ पर होगी मुलाकात एक और वीडियो के साथ बन